अखिलेश यादव के एक और करीबी पर इनकम टैक्स का छापा 40 ठिकानों पर चल रही छापेमारी। जी हाँ, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव के एक और करीबी पर आयकर विभाग ने छापेमारी की है। इस बार यह छापा एनसीआर के बड़े बिल्डर अजय चौधरी के ठिकानों पर पड़ा है। एसीई ग्रुप के चेयरमैन अजय चौधरी को लोग संजू नागर के नाम से जानते हैं। बहुत कम लोग उन्हें अजय चौधरी के नाम से जानते हैं। यह अखिलेश यादव के उसी तरह करीबी है जैसे लखनऊ के राहुल भसीन हैं, जिनके घर पहले ही इनकम टैक्स का छापा पड़ चुका है। यह छापा आयकर विभाग की नोएडा डिवीजन से एसीई ग्रुप के नोएडा, दिल्ली, आगरा आदि के ठिकानों पर कार्रवाई की है। मिली जानकारी के अनुसार वहां पर बड़े पैमाने पर छापेमारी जारी है। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश में इस समय आयकर विभाग लगातार छापेमारी कर रहा है। गौरतलब है कि अभी कुछ दिन पहले ही कन्नौज में अखिलेश यादव की करीबी और एमएलसी पुष्पराज जैन पंपी के ठिकानों पर कन्नौज शहर और अन्य शहरों पर छापेमारी की गई थी। इस घटना से बौखलाए हुए सपा अध्यक्ष ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर आयकर विभाग के छापों को चुनाव से पहले दबाव बनाने की कार्यवाही बताया था। सपा प्रमुख ने कहा कि बहुत दिनों से सब लोग कह रहे थे कि जैसे जैसे चुनाव के दिन नजदीक आएंगे, सपा समर्थकों के घर आयकर विभाग के छापे पड़ेंगे। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने तंज कसते हुए कहा कि बीजेपी का डिजिटल मीडिया कैंपेन बेकार रहा है। उन्होंने कहा कि पुष्पराज जैन को ढूंढने गए थे, ढूंढ निकाला पीयूष जैन को और इनके मिलने वाले हैं। खीज मिटाने के लिए पंपी जैन के घर छापा मारा है। वहीं इससे पहले पड़े आयकर विभाग के छापों पर सपा नेता रामगोपाल यादव ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि जब जब चुनाव आता है तब तब छापे मारने वाले अधिकारी विपक्षी दलों के नेताओं और करीबियों को प्रताड़ित करने के लिए छापे मारने लगते हैं। ये एजेंसियां दबाव में काम कर रही है। बंगाल में इन्होंने ममता को कितना परेशान किया, लेकिन इन्हें मुंह की खानी पड़ी। यहाँ भी इनके साथ ऐसा ही होगा।